या अल्लाह तेरी शान बोहत बुलंद है, अपनी अजमत के वास्ते मेरे प्यारों की जिन्दगी खुशियों से भर दे, सेहत वही इमान वाली जिन्दगी अता फर्माएं, आमीन. या अल्लाह तू रात को जिस तरह दिन में बदलता है, उसी तरह हमारी परेशानियों को आसानी में बदल दे, आमीन. साल कैसा भी निकला पर रब के शुक्र से अच्छा निकला, बस कुछ आजमाईश्थी पर सबर किया, कुछ धोखा मिला तो कुछ ने दर्द दिया, पर अल्हम्दुलिला अल्लाह की जात ने मुझे कभी तूटने नहीं दिया. तुम्हें अंदाजा भी नहीं होता कि अल्लाह पाक, तुम्हारी अक्सर खवहिशात को रद करके तुम्हें कितने गमों से बचाता है, बेशक अल्लाह नहायत रहम करने वाला है. अल्लाह सब की नियत से वाकिफ है, जैसी नियत रखोगे वैसे ही अजर पाओगे. बेशक मेरा रब मुझे आजमाता भी है और संभालता भी है. अल्लाह अपने बंदों को एक हद तक आजमाता है, जब इनसान सबर के साथ सारे दुख और तकलीफ बरदाश्ट करता है, और मुश्किलात में भी अल्लाह का शुक्र अदा करना नहीं बूलता, तो अल्लाह उसको ऐसी खुबसूरत नेमतों और खुशियों से नवाजता है, जिनका उसने कभी तसव्वूर भी ना किया हो. कितना खुबसूरत एहसास है कि हम अल्लाह ताला से अपने दिल की बात करते हैं, और वो सब कुछ पहले से जानता है, लेकिन फिर भी हमें सुनना चाहता है. दूसरी की तकलीफ का अंदाजा जब होता है, तो फिर अपनी तकलीफ छोटी लगती है, अल्हम्दुलिलाह अल्लाह ने जैसा भी रखा है, बहुत अच्छा रखा है. किया दूआ करून मैं मेरे अपनों के लिए एक खुदा बस यही दूआ है, कि मेरे अपने कभी किसी दूआ के मोहताज न हो. तमाम रुखे हुए काम और बंद दर्वाजों की बस एक ही चाबी है, जिससे लोग अस्तक्फार कहते है. सबर का दामन कभी मत छोड़ना, वक्त और हालात बदलते देर नहीं लगती, दूआ जरूर कुबूल होगी. तुम्हारे मुकदर का सब कुछ लिखा जा चुका है, रिस्क, दौलत, हमसफर, उलाद सब कुछ बस तुम दूआ करो और सबर रखो सही वक्त आने पर सब कुछ मिलेगा. सोचो अल्लाह कितना खुश होता होगा, जब बंदा तूटकर बिखर जाने के बाद भी कहता है, अल्हम्दूलिल्लाह. उस खुदा से डरते रहो, जिसकी सिफत यह है, कि अगर तुम बात करो तो सुनता है, अगर दिल में रखो तो जानता है.